नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे women's T20 World Cup 2024 का पहला सेमीफाइनल मुकाबला जो खेले जाने वाला है Australia women versus South Africa women के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 17 अक्टूबर को खेले जाने वाला है, सात बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होगा Dubai international cricket stadium UAE की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच की हमारी ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन किस प्रकार से होना चाहिए, कौन से खिलाड़ी को दोस्तों कैप्टनसी में लगा के चलें, कौन सी खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगी और कितने ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों हमें साउथ अफ्रीका वुमेन्स की तरफ से देखने को मिलेंगे। हेड टू हेड के बारे में बात करें तो ऑस्ट्रेलिया की टीम दोस्तों काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करती है हेड टू हेड में, प्लस में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है। रिसेंट में एक भी मुकाबला दोस्तों women's T20 World Cup 2024 का इस टीम ने दोस्तों नहीं हारा है। बैक टू बैक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दोस्तों इस टीम से देखने को मिला है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से हर खिलाड़ी का आपको हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में भी हाई सिलेक्शन है, विकेट कीपर में भी हाई सिलेक्शन है, बैटिंग ऑर्डर, ऑलराउंडर और बॉलर्स में भी दोस्तों हर खिलाड़ी आपको हाई सिलेक्शन में देखने को मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ी हमें कंफर्म साउथ अफ्रीका वुमेन्स की तरफ से देखने को मिलेंगे। तो कौन सी खिलाड़ी को दोस्तों हम ट्राई करके चल सकते हैं, कौन से खिलाड़ी आज के मैच में हमारी टीम में यूनिक कैप्टन या फिर यूनिक वॉइस कैप्टन देखने को मिल सकती है, पूरी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। प्लस में दोस्तों मैं आज की वीडियो में आपके लिए एक ऐसा जबरदस्त ऑफर लेके आया हूं जो दोस्तों पूरी फैंटेसी की दुनिया में आपको कहीं पर देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि दोस्तों एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पूरे पांच मेगा कॉन्टेस्ट आप ज्वाइन कर सकते हो, वो भी सिर्फ एक रुपए में। अगर ये आपका पहला कॉन्टेस्ट है और अगर आप जीत जाते हो तो आपको मिलेगा दोस्तों पूरे एक करोड़ का कैश प्राइज। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखते चलना, कैसे खेलना है, कैसे ज्वाइन करना है। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए, और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। बात करेंगे दोस्तों सबसे पहले पिच के बारे में कि Dubai international cricket stadium UAE की जो पिच है वो कैसी है। उसके बाद दोस्तों फाइनली ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो पिच के बारे में बात करें तो पिच दोस्तों आपको बॉलिंग पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर 15 टी ट्वेंटी मुकाबले खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने 6 मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 9 मुकाबले दोस्तों यहां पर विन किए हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो जो टीम दोस्तों यहां पर पहले बैटिंग करती है उसका एवरेज स्कोर लगभग 113 के करीब देखने को मिल सकता है। यहां पर दोस्तों बैटिंग इतना खास परफॉर्मेंस करके नहीं जाएगा, लेकिन बॉलर्स काफी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाले हैं।
उसी के साथ इंडिया वुमेन्स की टीम ने सबसे ज़्यादा स्कोर इस ग्राउंड पे बनाया था एक सौ बहत्तर रन का, और सबसे कम स्कोर दोस्तों पाकिस्तान वुमेन्स का है, ओनली छप्पन रन पे ऑल आउट है। उसी के साथ बॉलिंग की बात करेंगे, लास्ट के जो पांच मुकाबले इस ग्राउंड पे खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेस बॉलर ने सोलह विकेटों के साथ परफॉर्मेंस किया है, प्लस में दोस्तों स्पिन बॉलर को यहां पर छत्तीस विकेट मिली है। कहीं ना कहीं दोस्तों इस ग्राउंड पे स्पिन बॉलर काफी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, स्पिन बॉलर को ड्रॉप करके नहीं चलना है। उसके बाद स्कोरिंग पैटर्न एक सौ पचास से नीचे बारह बार स्कोर देखने को मिला है। टोटल पंद्रह टी ट्वेंटी मैचों में एक सौ पचास एक सौ सत्तर के बीच में दो बार स्कोर है, एक सौ सत्तर एक सौ नब्बे के बीच में एक बार स्कोर देखने को मिला था, जो कि दोस्तों इंडिया वुमेन्स की टीम ने इस ग्राउंड पे बनाया था। उसी के साथ रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग बात करें तो रिसेंट दो हज़ार चौबीस में women's T20 world cup के जो मैचेज खेले गए हैं उनमें दोस्तों इतना खास स्कोर देखने को नहीं मिला था। रिसेंट वाले मैच की बात करें तो इंग्लैंड वुमेन और वेस्ट इंडीज वुमेन के बीच मुकाबला खेला गया था। इस मैच में दोस्तों सात विकेट स्पिन बॉलर ने निकाली थी, दो विकेट दोस्तों पेस बॉलर को मिली थी। वेस्ट इंडीज वुमेन्स की टीम ने आराम से मैच को विन कर लिया था। उसके बाद new, New Zealand women versus Pakistan women's के बीच मुकाबला खेला गया। यहां पर दोस्तों न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए इतना खास स्कोर नहीं किया था, ओनली एक सौ दस रन ही बनाए थे, लेकिन दोस्तों पाकिस्तान वुमेन्स का पूरा लाइनअप यहां से फ्लॉप देखने को मिला था। इस मैच में ग्यारह विकेट दोस्तों स्पिन बॉलर ने निकाली थी, तीन विकेट यहां पर पेस बॉलर को मिली। उसके बाद बांग्लादेश वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन के बीच मुकाबला खेला गया। इस मैच में तीन विकेट स्पिन बॉलर को, तीन विकेट पेस बॉलर को मिली थी। उसके बाद पाकिस्तान वुमेन और ऑस्ट्रेलिया वुमेन के बीच मुकाबला खेला गया। इस मैच में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम ने मैच को विन किया, तीन विकेट पेस बॉलर को मिली थी, सात विकेट दोस्तों यहां पर स्पिन बॉलर ने निकाली है। यानी कि रिसेंट के चार मैचों के अकॉर्डिंग बात करें तो चार में से दोस्तों तीन मुकाबले जो टीम बाद में बैटिंग करके गई है, चेज करने वाली टीम ने दोस्तों मैचों को विन किया है। एक ही मुकाबला हुआ था जो कि न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के बीच में खेला गया था। न्यूजीलैंड की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए इतना खास स्कोर नहीं किया, लेकिन यहां से पाकिस्तान वुमेन्स की टीम दोस्तों यहां से फ्लॉप ही देखने को मिली थी। बाकी दोस्तों कॉम्बिनेशन के हिसाब से बात करें तो दोनों टीमें काफी अच्छा परफॉर्मेंस करने वाली हैं। दोनों टीमों से दोस्तों हमें फिफ्टी फिफ्टी खिलाड़ी ट्राई करके चलने हैं। उसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं हम कैसे खेल सकते हैं एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट। तो दोस्तों पहला जो सेमीफाइनल मुकाबला होगा यहां पर साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, तो मैच से पहले दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आज ही डाउनलोड करें My11Circle application. इस पे बनाए दोस्तों अपनी फाइनली ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। यहां पर दोस्तों आप एक रुपए में पांच मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप विन कर जाते हो तो यहां पर दोस्तों आपको मिलेगा बड़ा कैश प्राइज विन करने का मौका, यानी कि एक करोड़ तक आप प्रॉफिट बना सकते हो। अगर आपने डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से डाउनलोड किया है और मेरा रेफर कूपन यूज किया है तो दोस्तों यहां पर आपको 20% एक्स्ट्रा रियल कैश भी देखने को मिलेगा। यानी कि दो सौ रुपए अगर डिपॉजिट करते हो तो 240 देखने को मिलेंगे, 500 करते हो तो 600 देखने को मिलेंगे, 1000 करते हो तो 1200 रुपए देखने को मिलेंगे। और इसके साथ साथ दोस्तों 1500 रुपए का welcome bonus भी देखने को मिल जाएगा। नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, आज ही डाउनलोड करें My11Circle application, इस पे बनाएं अपनी फाइनली ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन। यहां पर आप विन कर सकते हो 1 करोड़ तक का कैश प्राइज। उसी के साथ दोस्तों हेड टू हेड के बारे में बात करें तो हेड टू हेड में दोनों टीमों के बीच जो लास्ट के 10 मुकाबले खेले गए हैं उसमें दोस्तों ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की टीम ने 9 हेड टू हेड मुकाबले विन करके रखे हैं। साउथ अफ्रीका वुमेन की टीम ने ओनली एक ही हेड टू हेड मुकाबला विन किया है। रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग बात करें तो रिसेंट के 5 मैचों में से 4 मुकाबले बैक टू बैक यहां से ऑस्ट्रेलिया वुमेन की टीम विन करके आ रही है। और यहां से दोस्तों एक मुकाबला जो पहले टी ट्वेंटी का विन किया है, लेकिन हम बात करेंगे रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग। वैसे रिसेंट के 5 में से 5 मुकाबले विन है। अगर बात करें दोस्तों women's T20 World cup के बारे में तो 4 मुकाबले इस टीम ने खेले हैं और 4 के 4 मुकाबले इस टीम ने विन किए हैं। इधर दोस्तों साउथ अफ्रीका वुमेन्स की तरफ से बात करें तो इस टीम ने भी रिसेंट में 4 मुकाबले खेले हैं, 4 में से 3 मुकाबले ये टीम भी विन करके आ रही है, एक ही मुकाबला हारा है। बाकी दोस्तों हेड टू हेड और रिसेंट में ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की टीम काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम आपको देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की फाइनल प्लेइंग 11 के बारे में बात कर लेते हैं कि इस टीम से दोस्तों हम कौन सी खिलाड़ी को कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में ट्राई करके चलें, कौन सी खिलाड़ी हमारी टीम में ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी होगी, कौन सी खिलाड़ी को दोस्तों हम सीवीसी में ट्राई करके चल सकते हैं। बात करेंगे दोस्तों इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से। सबसे पहले ओपनिंग बैट्समैन यहां से बात मुनी, जो कि रिसेंट के मैच में 2 रन, उसके बाद 15 रन, फिर यहां पर 40 रन है। विकेट कीपर ऑप्शन है। रिसेंट के 2 मैचों में फ्लॉप है, 2 मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस है, सेमीफाइनल मुकाबला है। और दोस्तों आपको पता ही है कि जब भी यहां पर सेमीफाइनल या फिर फाइनल मैच होते हैं उस समय ऑस्ट्रेलिया का बॉलिंग लाइनअप भी काफी जबरदस्त परफॉर्मेंस करता है, बैटिंग ऑर्डर भी दोस्तों बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करके जाता है। तो यहां से मुनी की बात करें, ड्रॉप करके नहीं चलना है। रिसेंट के 2 मैचों में फ्लॉप है, बाकी जबरदस्त परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में 72 का एवरेज स्कोर है। ग्राउंड पे दोस्तों 15 रन इस खिलाड़ी ने बनाए थे। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफी ज्यादा एक्सपीरियंस है, 39 का एवरेज स्कोर है। उसके साथ हैरिस रिसेंट के मैच में 40 रन, उसके बाद फ्लॉप है, फिर 2 मैचों में बैटिंग नहीं, उसके बाद 19 रन, उसके बाद 47 रन। रिसेंट में दोस्तों women's T20 World cup का एक ही मुकाबला इस खिलाड़ी ने खेला था और उस मैच में परफॉर्मेंस काफी बढ़िया देखने को मिला था। हेड टू हेड में 53 रन इसके पास है। ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 9 विकेट ये खिलाड़ी निकाल चुकी है, 22 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है।
अगर ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की टीम पहले बैटिंग करती है तो दोनों खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम में इंपॉर्टेंट है, वरना दोस्तों आप एक विकेट कीपर यहां से ट्राई करके जा सकते हो। उसके साथ दोस्तों एलिस पेरी जो कि रिसेंट वाले मैच में 32 रन, उसके बाद 22 रन नाबाद, फिर यहां से 30 रन, फिर दोस्तों 17 रन कंटिन्यू ये खिलाड़ी ड्रीम टीम में देखने को मिली है, लेकिन दोस्तों बॉलिंग देखने को नहीं मिली। हेड टू हेड में 9 मैचों में 7 विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है, प्लस में 16 का एवरेज स्कोर है, हेड टू हेड में फ्लॉप है, ग्राउंड पे 22 रन, 126 विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, 31 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। ये खिलाड़ी दोस्तों रिसेंट के कंटिन्यू चारों मैचों में बैटिंग से काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, एक ही मैच में 20 से नीचे का स्कोर है, बाकी दोस्तों तीनों मैचों में 20 प्लस का स्कोर इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। उसके बाद गार्डनर रिसेंट के मैच में 6 रन प्लस में 1 विकेट, उसके बाद 7 रन नाबाद 4 wicket, 6 run 0 wicket, 12 run 1 wicket, head to head में 5 विकेट इसके पास है, 31 का एवरेज स्कोर बैटिंग से, ग्राउंड पे दोस्तों 4 विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 78 विकेट निकाल चुकी है, 24 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। ये खिलाड़ी दोस्तों सीवीसी में नंबर 1 की खिलाड़ी देखने को मिलेगी ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से। उसके बाद दोस्तों लिचफील्ड रिसेंट के मैच में 15 रन नाबाद, बहुत ही नीचे बैटिंग ऑर्डर है। उसके बाद दोस्तों बैटिंग नहीं, फिर यहां से 18 रन 9 रन नाबाद, हेड टू हेड में 3 मुकाबले 6 रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं। ग्राउंड पे दोस्तों बैटिंग नहीं है, 38 का एवरेज स्कोर वैसे टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। काफी अच्छी बैटिंग है इस खिलाड़ी की टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, लेकिन दोस्तों बैटिंग ऑर्डर बहुत ही नीचे है, अभी के लिए ड्रॉप करके चल सकते हो। उसके बाद थालिया मैग्रा रिसेंट के मैच में 32 रन, उसके बाद फ्लॉप है, 9 रन नाबाद 1 विकेट, फिर बैटिंग बॉलिंग कुछ भी नहीं है, फिर 4 रन, फिर 31 रन नाबाद 3 विकेट, हेड टू हेड में 5 मुकाबले 121 रन इसके पास है, 30 का एवरेज स्कोर बैटिंग से, प्लस में 2 विकेट निकाल रखी है। ग्राउंड पे दोस्तों एक मुकाबला जिसमें फ्लॉप है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 18 विकेट इसके पास है और 40 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। ये खिलाड़ी भी दोस्तों बैटिंग की बात करें तो बहुत ही रेयर चांसेस देखने को मिलेंगे। अगर पहले बैटिंग करती है ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की टीम तो इस खिलाड़ी की बैटिंग आपको कंफर्म देखने को मिलेगी, वरना दोस्तों आप ड्रॉप करके चल सकते हो। वैसे एवरेज स्कोर काफी अच्छा है इस खिलाड़ी का। उसके बाद जॉर्जिया वेराम रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, उसके बाद 2 विकेट, फिर दोस्तों 4 रन प्लस में 1 wicket, 3 run 1 wicket, head to head में 6 मुकाबले 4 विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे 2 विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 63 विकेट निकाल चुकी है, 16 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम की यूनिक वॉइस कैप्टन देखने को मिल जाएगी, बहुत ही लो सिलेक्शन वाली खिलाड़ी है। उसके बाद अनाबल सदरलैंड रिसेंट के मैच में 10 रन प्लस में 2 विकेट, उसके बाद फिर से 2 विकेट, फिर 2 रन 3 विकेट, रिसेंट के तीनों मैचों में परफॉर्मेंस है, यहां पर फ्लॉप है, फिर 38 रन प्लस में 2 विकेट, हेड टू हेड के 4 मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, ओनली एक ही विकेट है। ग्राउंड पे दोस्तों 2 विकेट इसके पास है, टी फॉर्मेट में 27 विकेटों के साथ परफॉर्मेंस है, 11 का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। हाई सिलेक्शन वाली खिलाड़ी है सीवीसी में। वैसे दोस्तों ट्राई करके चल सकते हो, रिसेंट के तीनों मैचों में इस खिलाड़ी ने बॉलिंग से काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है। उसके बाद दोस्तों सोफी रिसेंट के मैच में दो विकेट, उसके बाद एक विकेट, चारों मैचों में दोस्तों परफॉर्मेंस है। ड्रॉप करके नहीं चलना है, बॉलर्स में पिक करके चलना है। हेड टू हेड में एक ही मुकाबला खेला था, एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस, ग्राउंड पे भी एक विकेट, इकतालीस विकेट इसके पास है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। ड्रॉप करके नहीं चलना है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है। उसके बाद मेगन रिसेंट के मैच में एक विकेट, फिर यहां पर एक विकेट, दो मैचों में कंटिन्यू तीन तीन विकेटों के साथ परफॉर्मेंस है। एक्सपीरियंस बॉलर है, कैप्टनसी में दोस्तों काफी अच्छी चॉइस है। अगर पहले साउथ अफ्रीका की टीम बैटिंग करती है तो ये खिलाड़ी दोस्तों कैप्टनसी में आपकी टीम में यूनिक कप्तान देखने को मिल जाएगी। हेड टू हेड में सात मुकाबले छह विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे एक विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में 145 विकेटों के साथ दोस्तों इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है। उसी के साथ फाइनल बॉलर के बारे में बात करें, ब्राउन जो कि रिसेंट के दोनों मैचों में फ्लॉप देखने को मिली है, उसके बाद यहां से बैट बॉलिंग देखने को नहीं मिली, फिर यहां से कंटिन्यू एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस किया। हेड टू हेड में चार मुकाबले चार विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे पहला मैच है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उनतीस विकेटों के साथ दोस्तों इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस देखने को मिला। ये आपको फाइनली ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सी खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगी, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से मेगन के, गार्डनर के, सोफी, अनाबल सदरलैंड के। डेथ में दोस्तों ये खिलाड़ी फिर से बॉलिंग करवाने वाली है। अगर साउथ अफ्रीका वुमेन्स की टीम पहले बैटिंग करती है तो कैप्टनसी में जरूर ट्राई करके चलना। उसके बाद गार्डनर, फिर सोफी, यहां से अनाबल सदरलैंड। ये टोटल चार बॉलर हैं जो कि डेथ में बॉलिंग करवाएंगी। और ये दोस्तों आपको चार खिलाड़ी देखने को मिलेंगी जो कि स्टार्टिंग में पहला ओवर कौन सी खिलाड़ी करवाने वाली है और दूसरा ओवर दोस्तों कौन सी खिलाड़ी करवाएगी। उसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें, टोटल दोस्तों चार बेंच प्लेयर हैं। इनमें से कोई भी खिलाड़ी अगर फाइनली प्लेइंग इलेवन में अपडेट होती है वो अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाली है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। बात करेंगे दोस्तों प्लेयर बैटल के बारे में, टोटल पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। जब भी दोस्तों यूनिक ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाऊं उससे पहले एक बार प्लेयर बैटल जरूर चेक कर लेना कि आप कौन से खिलाड़ी को कैप्टन ट्राई कर रहे हो, कौन से खिलाड़ी को वॉइस कैप्टन ट्राई कर रहे हो, ताकि दोस्तों एक आपको आइडिया मिल जाए कि ये खिलाड़ी हमारी टीम में सेफ कैप्टन है या फिर हम इसकी जगह कोई दूसरी खिलाड़ी को सीवीसी में ट्राई करके चलें। तो प्लेयर बैटल आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना। उसी के साथ दोस्तों बात करेंगे साउथ अफ्रीका वुमेन्स की तरफ से फाइनल प्लेइंग इलेवन क्या रहेगी, कौन से खिलाड़ी सीवीसी में अच्छी चॉइस है। ओपनिंग बैट्समैन लॉरा वोल्वार्ड, उसके साथ ताजमीन ब्रिट्स देखने को मिलेगी, उसके बाद अनेके बोट्स, फिर दोस्तों मारिजैन कैप है, तो ये खिलाड़ी सीवीसी में हाई सिलेक्शन वाली खिलाड़ी है। फिर दोस्तों यहां से लूस को हम ट्राई करके चलें या फिर ट्रायोन को हम पिक करके चल सकते हैं। वो बात करेंगे दोस्तों इनके प्लेयर परफॉर्मेंस के बारे में। तो सबसे पहले ओपनिंग बैट्समैन के बारे में बात कर लेते हैं कि रिसेंट के मैचों में किस प्रकार का परफॉर्मेंस है। तो यहाँ से दोस्तों लोरा वोल्वार्ट रिसेंट के एक ही मैच में फ्लॉप थी, बाकी यहाँ पर कंटिन्यू तीनों मैचों में दोस्तों जबरदस्त परफॉर्मेंस इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को मिला है। 40 रन, 42 रन, उनसठ रन नाबाद, एक मैच में उनतीस रन, हेड टू हेड में छह मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, बावन का एवरेज स्कोर है, ग्राउंड पे तिरपन का एवरेज स्कोर है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छत्तीस का एवरेज स्कोर है। अगर बात करें दोस्तों साउथ अफ्रीका का जो प्लेयर परफॉर्मेंस है, वेन्यू पे ये टीम दोस्तों रिसेंट में तीन मुकाबले खेल के आ रही है और ऑस्ट्रेलिया की टीम ने एक ही मुकाबला खेला है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों पिच का आइडिया है साउथ अफ्रीका वुमेन्स की टीम को कि कैसे बैटिंग करनी है और कैसे दोस्तों इस पिच पे बॉलिंग करनी है। तो यहां से दोस्तों आपको ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी कंफर्म देखने को मिल जाएंगे। ये खिलाड़ी दोस्तों वॉइस कैप्टनसी में काफी बढ़िया चॉइस है क्योंकि हेड टू हेड और वेन्यू दोनों में इस खिलाड़ी का काफी अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला था। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में छत्तीस का एवरेज स्कोर है। उसके बाद ताजमीन ब्रिट्स रिसेंट के मैच में बयालीस रन, उसके बाद तैंतालीस रन, फिर फ्लॉप है, फिर सत्तावन रन नाबाद, फिर दोस्तों बाईस रन, हेड टू हेड में पांच मुकाबले अड़तीस का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे दोस्तों इकहत्तर का एवरेज स्कोर है और बत्तीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट में है। दोनों खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से अगर दोनों खिलाड़ी यहाँ से फ्लॉप होती है तो दोस्तों आपको साउथ अफ्रीका वुमेन्स का जो बैटिंग लाइनअप है लगभग फ्लॉप ही देखने को मिल जाएगा, लेकिन ये दोनों खिलाड़ी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। उसके बाद अनेके बोस रिसेंट के मैच में पच्चीस, ग्यारह, अट्ठारह, फिर बैटिंग नहीं, फिर उसके बाद कंटिन्यू दो मैचों में फ्लॉप है। हेड टू हेड में कितना इतना खास परफॉर्मेंस नहीं है, ओनली सैंतालीस रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं, ग्यारह का एवरेज स्कोर, ग्राउंड पे छत्तीस रन, आठ विकेट टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, छब्बीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसके बाद मारिजैन कप रिसेंट के मैच में तेरह रन नाबाद एक विकेट, उसके बाद तैंतालीस रन, फिर यहां से छब्बीस रन एक विकेट, उसके बाद दो विकेट। हेड टू हेड में दोस्तों आठ मुकाबले इस खिलाड़ी ने खेले हैं, सात विकेट इसके पास है, बीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से। ग्राउंड पे दोस्तों तीन विकेट, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सतासी विकेट निकाल चुकी है, इक्कीस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। ये खिलाड़ी भी दोस्तों काफी अच्छी चॉइस है, सीवीसी में एक सेफ आप कैप्टन वॉइस कैप्टन इस खिलाड़ी को ट्राई करके चल सकते हो। वैसे दोस्तों जो टीम पहले बॉलिंग करवाएगी उसका जो मेन बॉलर है उसको आप जरूर कैप्टनसी में ट्राई करके चलना, क्योंकि वो खिलाड़ी आपकी टीम की यूनिक कप्तान देखने को मिल जाएगी। उसके बाद सोने लूज रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, उसके बाद अट्ठारह रन नाबाद एक विकेट, फिर यहां से कंटिन्यू फ्लॉप ही देखने को मिली है। हेड टू हेड में दोस्तों आठ मुकाबले चौरासी रन इसके पास है, ग्राउंड पे एक विकेट प्लस में अट्ठारह रन बना रखे हैं। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, बावन विकेट निकाल चुकी है, इक्कीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। उसके बाद दोस्तों यहां से चलो ट्रायोन रिसेंट के मैच में चौदह रन नाबाद प्लस में जीरो विकेट, फिर दो रन दो विकेट, दो रन जीरो विकेट, उसके बाद फिर से फ्लॉप है, चौबीस run zero wicket, head to head में आठ मुकाबले पिचासी रन इसके पास है, प्लस में दोस्तों तीन विकेट भी निकाल रखी है, ग्राउंड पे दो विकेट है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अड़तीस विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है, बीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। तो यहां से दोस्तों अभी के लिए मैं दोनों खिलाड़ियों को ड्रॉप करके जाने वाला हूं। उसके बाद दोस्तों क्लर्क रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, उसके बाद दो विकेट, एक रन नाबाद एक विकेट। ये खिलाड़ी दोस्तों परफॉर्मेंस कर सकती है, लेके चलना है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगी। अगर दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम पहले बैटिंग करती है तो मैंने आपको बता दिया है कि कौन से खिलाड़ी को आपको लेके चलना है। अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करती है तो इस खिलाड़ी की आपको कंफर्म बैटिंग देखने को मिलेगी, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट करके देगी। हेड टू हेड में छह मुकाबलों में छह विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे दो विकेट है, पैंतालीस विकेट निकाल चुकी है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। उसके बाद अनेरी डाक्सन रिसेंट के मैच में एक विकेट, उसके बाद फिर से एक रन नाबाद एक विकेट, फिर दोस्तों बीस रन नाबाद है। हेड टू हेड में दोस्तों पहला मैच है, ग्राउंड पे दो विकेट इसके पास है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पांच विकेटों के साथ परफॉर्मेंस है, बाईस का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसी के साथ दोस्तों जफ्ता जो कि आपको विकेट कीपर ऑप्शन देखने को मिलेगी, रिसेंट के चार के चार मैचों में इस खिलाड़ी की तरफ से बैटिंग देखने को नहीं मिली है, अभी के लिए ड्रॉप ही करके चलेंगे। ओनली एक सौ ग्यारह रन इस खिलाड़ी ने बनाए हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, पंद्रह का एवरेज स्कोर बैटिंग से है। उसके बाद मलाबा रिसेंट के मैच में एक विकेट, फिर दोस्तों तीन विकेट कंटिन्यू इस खिलाड़ी की तरफ से परफॉर्मेंस है। छह मुकाबले हेड टू हेड में पांच विकेट इसके पास है, ग्राउंड पे जबरदस्त परफॉर्मेंस है, आठ विकेटों के साथ सैंतालीस विकेट निकाल चुकी है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। लेके चलना है, ड्रॉप करके नहीं चलना है। एक मैच में चार विकेट, फिर दोस्तों एक विकेट, फिर तीन विकेट, फिर एक विकेट, तो शायद आज के मैच में दो या फिर तीन विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस होगा। उसके बाद खाका रिसेंट के मैच में फ्लॉप है, फिर यहां से एक विकेट, फिर कंटिन्यू दो मैचों में फ्लॉप, फिर दोस्तों पांच विकेट के साथ परफॉर्मेंस है। हेड टू हेड में दोस्तों छह मैचों में दो विकेट निकाल चुकी है, ग्राउंड पे एक ही विकेट है। टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इक्यावन विकेटों के साथ इस खिलाड़ी का परफॉर्मेंस है, छियासठ मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हैं। ये दोस्तों फाइनली आपको साउथ अफ्रीका वुमेन्स के फाइनल प्लेयर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएंगे। अगर बात करें दोस्तों इनके स्टार्टिंग और डेथ में कौन सी खिलाड़ी बॉलिंग करवाएगी, तो स्टार्टिंग के ओवर दोस्तों यहां से मारिजन कप के देखने को मिलेंगे, खाका के देखने को मिलेंगे, मलाबा के ओवर देखने को मिल जाएंगे। डेथ में दोस्तों यहां से खाका और यहां से क्लर्क के, उसके साथ यहां से मलाबा है और ट्रायोन है। ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जो कि दोस्तों डेथ में बॉलिंग करवाएंगी। ऊपर की आपको यहां से चार तीन खिलाड़ी देखने को मिलेंगी जो कि डेथ में बॉलिंग करवाने वाली, सॉरी स्टार्टिंग में बॉलिंग करवाएंगी। ये आपको चार खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जो कि डेथ में बॉलिंग करवाने वाली है। इसी के साथ बेंच प्लेयरों की बात करें, टोटल दोस्तों इस टीम से भी आपको चार बेंच प्लेयर देखने को मिलेंगे। कोई भी खिलाड़ी यहां से फाइनली प्लेइंग इलेवन में अपडेट होती है वो अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए।
उसी के साथ प्लेयर बैटल के बारे में बात कर लेते हैं। टोटल दोस्तों यहाँ से आपको पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल देखने को मिलेगा। मैं आपको बार बार यही चीज बोलता हूँ, स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना जब भी आप फाइनली ग्रैंड लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाओ या फिर दोस्तों स्मॉल लीग टीम का कॉम्बिनेशन बनाओ, उससे पहले एक बार प्लेयर बैटल जरूर चेक कर लेना कि हम कौन सी खिलाड़ी को कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में ट्राई कर रहे हैं। टोटल दोस्तों पांच खिलाड़ियों का प्लेयर बैटल है। उसी के साथ फैंटेसी के जो हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी हैं वो दोस्तों कौन कौन सी खिलाड़ी रहेंगी तो बात करेंगे। अगर यहाँ से ऑस्ट्रेलिया की तरफ से तो मुनी है, उसके साथ एलिस पेरी है, गार्डनर है, मेगन है, इधर से दोस्तों Laura Wolvaardt, Tazmin Brits, Marizanne Kapp है, उसके साथ मलाबा है। ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी दोस्तों यहाँ से हिली आपको देखने को मिल सकती है अगर खेलती है तो, उसके साथ जॉर्जिया है, इधर से दोस्तों सुने लूस और यहाँ से ट्रायोन। ये टोटल चार खिलाड़ी हैं जिनका दोस्तों फैंटेसी में लो सिलेक्शन है। ऊपर की दोस्तों आपको आठ खिलाड़ी देखने को मिलेंगी जिनका फैंटेसी में हाई सिलेक्शन देखने को मिलेगा। उसी के साथ दोस्तों अगर अभी तक आपने My11Circle application को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से दोस्तों ज्वाइन कर लेना, क्योंकि यहां पर आपकी एंट्री फीस ओनली एक रुपये देखने को मिलेगी। एक रुपये में आप पांच मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। इसके साथ साथ अगर आप विन कर जाते हो तो आपको मिलेंगे दोस्तों पूरे एक करोड़ का कैश प्राइज। और यहां पर दोस्तों अगर आपने मेरे रेफर कूपन से डाउनलोड किया है और मेरा दोस्तों यहाँ से रेफर कूपन यूज किया है तो आपको मिलेंगे पूरे 20% एक्स्ट्रा कैश, वो भी दोस्तों फर्स्ट deposit पे, और पंद्रह सौ रुपए का welcome bonus. फटाफट से My11Circle application download करें, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। उसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं फाइनली फैंटेसी टीम के बारे में। तो यहाँ से दोस्तों मैंने मुनी को दोनों टीमों में पिक किया है। यहाँ से दोस्तों मैग्राथ, उसके साथ आपको ताजमीन ब्रिट्स, लोरा वोलवार्ड, कैप्टनसी में दोस्तों सदरलैंड आपको देखने को मिलेगी। वीसी में यहाँ से मारिजैन कप है, यहाँ से दोस्तों गार्डनर, पेरी और यहाँ से दोस्तों सोफी, मलाबा और मेगन। इधर नी, नीचे भी दोस्तों आपको तीन बॉलर सेम ही देखने को मिलेंगी। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने पांच ऑलराउंडर यहाँ पर पिक किए हैं। कैप्टनसी में मैंने पिक किया है गार्डनर को, वीसी में दोस्तों यहाँ से मैंने पिक किया है वोलवार्ड को, क्योंकि फिफ्टी फिफ्टी कॉम्बिनेशन बना के चला हूँ दोनों टीमों में। बाकी दोस्तों आपको ग्रैंड लीग टीम के जो कॉम्बिनेशन है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। फटाफट से दोस्तों टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना, प्लस में वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी दोस्तों सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।